Hello everyone, तो मैं हूं प्रिया मिश्रा एंड स्वागत करती हूं आप सभी के favourite YouTube channel J R juniors पे। तो कैसे हो बच्चों, मजे में हो? बहुत अच्छी तरह से स्टडीज चल रही है। तो आज का लेक्चर है हमारा फोर्थ स्टैंडर्ड मैथ्स का एक बहुत ही अच्छा सा चैप्टर जो कि है addition by carrying over. Okay, so इस चैप्टर में हम क्या करते हैं, एडिशन करते हैं, सिंपल एडिशन करते हैं, बट हमें क्या करना रहता है, कैरी करना रहता है, कैरी आगे वाले को देना रहता है। ओके, सो ये क्या है, कैरी वाले एडिशन है। ओके, सो इसका एक और लेक्चर आ चुका है, तो प्लीज बच्चों उसको जाके देखो ताकि आपका स्टार्टिंग से हर एक चैप्टर क्लियर रहे। ओके, चलो, तो ये है इस चैप्टर का लेक्चर नंबर टू। इसमें भी हम सिमिलर चीज़ें सीखेंगे, एडिशन की चीज़ें सीखेंगे, बट इसमें हमें ऊपर नंबर दिया है, आपको सारे नंबर्स को फिल करना है एंड then आपको क्या करना है, एडिशन परफॉर्म करना है। चलो फटाफट से स्टार्ट करते हैं। अब फर्स्ट क्वेश्चन आप लोगों को दिख रहा होगा, क्या दिया हुआ है आपको यहाँ पे। इस क्वेश्चन में आपको बोला हुआ है addition vertically, add vertically. Okay, हमें वर्टिकली अरेंज करना है एंड then add करना है। ये वर्टिकली दिया हुआ है आपको, यहाँ पे क्या करना है, हमें वर्टिकली अरेंज करना है। अब सबसे पहले यहाँ पे आपका क्या आ जाएगा, यूनिट आ जाएगा, then tens, then hundred. ठीक है, फर्स्ट वाला बॉक्स कैसे फिल करते हैं ये आप सभी को अब तक आ चुका होगा। Then क्या करना है, ये हमारा जो बॉक्स है ये किसके लिए है, ये बॉक्सेस है कैरी के लिए। ओके, तो इसमें कुछ भी नहीं लिखना है, जब कैरी जनरेट होगा तब हमें कैरी लिखना है इसमें। ओके, then आपको कौन सा नंबर दिया हुआ है, टू थ्री एंड फाइव। उसके बाद वन फोर एंड सिक्स। अब इसे क्या करना है, ऐड करना है। ओके, चलो ऐड करते हैं, ऐड करना स्टार्ट करते हैं। क्या दिया है आपको पहले, five plus six, five plus six कितना होता है, इलेवन होता है। ओके, कितना होता है, इलेवन होता है। तो इलेवन का नीचे आएगा वन एंड कैरी जाएगा वन। ठीक है, नीचे आएगा वन, कैरी जाएगा वन। Then क्या दिया हुआ है, three plus sorry four plus three कितना होता है, सेवन होता है। सेवन में जो हमारा कैरी है, इस कैरी को क्या करना है आपको, इनके साथ में ऐड कर देना है। ठीक है, तो यहाँ पे वन प्लस थ्री कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा। फोर प्लस फोर एट हो जाएगा। तो यहाँ क्या आएगा, एट आएगा। अब इसके साथ और कोई नंबर है क्या, एटीन है क्या? अगर यहाँ पे एटीन होता तो एट नीचे आता एंड वन ऊपर जाता कैरी में। ओके, बट यहाँ पे क्या है, सिंपल वन नंबर है तो कैरी जनरेट नहीं हो रहा है। ओके, then आगे क्या दिया हुआ है आपको, two plus three, two plus three, इसके पास कोई कैरी है क्या यहाँ पे, नहीं है। तो क्या करना है, इसे सिंपल ऐड कर देना है। Two plus three is three, sorry two plus one is three.
ओके, चलो अभी आगे बढ़ते हैं सेकंड क्वेश्चन की तरफ। सेकंड क्वेश्चन क्या दिया हुआ है आपको, सेम इसी तरह से करना है, unit, tens and hundred fill कर दिया। ये वाला बॉक्स कुछ भी नहीं करना है क्योंकि इसमें हम एडिशन करने के बाद कैरी लिखेंगे। ओके, चलो अभी इसको अरेंज करते हैं, three four six then one two nine. Okay, चलो अभी इसे ऐड कर देंगे। नाइन प्लस सिक्स, नाइन के बाद क्या आता है, नाइन में अगर थ्री ऐड कर दिया तो ट्वेल्व होता है। ओके, ट्वेल्व होता है, ट्वेल्व में थ्री ऐड कर दिया तो ट्वेल्व के बाद थर्टीन फोर्टीन फिफ्टीन, कितना हो जाएगा फिफ्टीन। फिफ्टीन का यहाँ पे आएगा फाइव, ऊपर जाएगा वन। ठीक है, फिफ्टीन कैसे लिखते हैं हम, वन फाइव फिफ्टीन, तो फाइव नीचे वन कैरी ऊपर। ठीक है, ये इस साइड का जो नंबर रहेगा, इस साइड का नंबर आपका नीचे आएगा एंड इस साइड का जो नंबर रहेगा वो आपका ऊपर जाएगा कैरी में। ओके, हमेशा याद रखना इसी तरह से आपका जो नंबर होता है वो डिवाइड हो जाएगा, एक यहाँ पे और एक यहाँ पे। ओके, चलो टू फोर प्लस टू कितना हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा। सिक्स में वन ऐड करेंगे, ठीक है, क्योंकि इसके पास कैरी है तो सिक्स में वन ऐड कर दिया, सेवन आ जाएगा। यहाँ पे क्या आएगा, सेवन आ गया। ओके, then क्या दिया हुआ है, three plus one is four, तो यहाँ पे क्या आएगा, फोर आएगा। ओके, चलो अभी आगे बढ़ते हैं इस क्वेश्चन की तरफ। इसमें क्या दिया हुआ है आपको, थ्री नंबर्स दी हुई है। ठीक है, तो इसको भी सिमिलर वे में करना है, यूनिट, टेंस एंड हंड्रेड। ये वाला बॉक्स इसी तरह से खाली छोड़ना है आपको। अब नंबर्स लिखने हैं, कैसे लिखेंगे, five three six then two three six then one nine. Okay, यहाँ पे दो ही डिजिट है, दो ही नंबर है, तो यहाँ पे इस तरह से दो नंबर आ जाएगा। ओके, चलो अभी इसको भी कैस, कैसे ऐड करना है, इसी तरह से ऐड करना है, सिंपल जैसे हम ऐड करते हैं उसी तरह से। ओके, अब सिक्स, चलो यहाँ पे कितना हो गया, सिक्स प्लस सिक्स कितना होता है, ट्वेल्व होता है। ओके, अब ट्वेल्व में कितना ऐड करना है हमें, ट्वेल्व में नाइन ऐड करना है। ओके, ट्वेल्व में नाइन ऐड करेंगे कितना बन जाएगा, सिक्स के six plus six twelve, twelve के बाद thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen nineteen twenty twenty one, कितना होगा, ट्वेंटी वन होगा। तो यहाँ पे आएगा, अभी यहाँ पे ये ट्वेंटी वन इस तरह से लिखते हैं। ओके, सो ट्वेंटी वन का वन आएगा नीचे एंड टू जाएगा ऊपर, कहाँ पे, आगे वाले के पास।
ओके, कहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा, क्या टू आ जाएगा, आ गया टू। ओके, then क्या दिया हुआ है, थ्री प्लस थ्री कितना हो जाता है, six, six plus one seven. अब इसके पास कैरी है क्या, यस है, तो कितना बन जाएगा ये, कितना हो गया ये, three plus three six, six में वन ऐड किया सेवन, सेवन में टू ऐड किया एट, नाइन, कितना हो गया नाइन, तो यहाँ पे आ गया नाइन। अब यहाँ पे कोई कैरी जनरेट हो रहा है क्या, नहीं हो रहा है, तो क्या करेंगे, आगे कुछ भी नहीं लिखेंगे, बस आगे वाले नंबर को सिंपल ऐड कर देंगे। जैसे five plus two is seven, तो यहाँ पे क्या आएगा, सेवन आएगा। ओके, है कि नहीं बहुत ज़्यादा इजी, बहुत इजी है। चलो एक और क्वेश्चन ले लेते हैं इस तरह का, then इस चैप्टर को ओवर करेंगे, मीन्स कि इस प्रैक्टिस सेट को ख़त्म करेंगे। इसके बाद आपको दिया हुआ है एक वर्ड प्रॉब्लम जो कि बहुत इजी है, उसे भी हम सॉल्व करेंगे, फिर हो जाएगा आपका ये छोटा सा चैप्टर क्लियर। चलो इसमें आपको क्या दिया हुआ है, आगे का नंबर कुछ ले लेते हैं जो कि थ्री डिजिट वाला हो, थ्री मतलब थ्री नंबर्स हो जिसमें, वो वाला ले लेते हैं। जैसे दिया हुआ है आपको एक नंबर आ, क्या है, two seventy. Okay, two seventy plus one ninety six, one ninety six plus क्या दिया हुआ है, फिफ्टी एट। ओके, तो इसी तरह से हमें लिख देना है, सबसे पहले ये, then ये, then ये। Okay, so two seventy, then one ninety six, then fifty eight हो गया। अब इसे क्या करेंगे, ऐड करेंगे। कैसे ऐड करेंगे, एट प्लस सिक्स कितना होता है, एट में सिक्स ऐड करना है, एट के बाद nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, कितना होता है, फोर्टीन होता है। तो फोर्टीन का नीचे फोर, ऊपर वन कैरी, यहाँ पे आ गया वन कैरी। ओके, then क्या दिया हुआ है आपको, ये कैरी है, ये इसको इसी के साथ में ऐड कर देना है। ओके, चलो तो अभी यहाँ पे पहले देख लेते हैं क्या क्या नंबर दी हुई है आपको। सेवन दिया हुआ है, सेवन में वन को ऐड कर दो पहले ही, कितना हो जाएगा, एट हो जाएगा। ओके, एट प्लस नाइन कितना होता है, सेवनटीन होता है, ठीक है, सेवनटीन हो जाएगा। सेवनटीन में फाइव ऐड करेंगे, सेवनटीन के बाद eighteen, nineteen, twenty, twenty one, twenty two, कितना होता है, twenty two. So twenty two का एक टू आएगा यहाँ पे, एंड दूसरा वाला टू कहाँ जाएगा, यहाँ पे जाएगा, कहाँ जाएगा, यहाँ पे आ गया, तो आ गया यहाँ पे कैरी। ओके, आ गया कि नहीं, यहाँ पे कैरी आ गया। Then इसको क्या करेंगे, इन नंबर्स के साथ में ऐड कर देंगे। वन प्लस टू थ्री, ठीक है, थ्री प्लस टू फाइव, हो गया है कि नहीं? बहुत ज़्यादा इजी चैप्टर है। आपको जितने भी इसमें प्रैक्टिस सेट और प्रॉब्लम सेट्स दी हुई है वो बहुत ज़्यादा इजी है, तो इस चैप्टर्स को स्किप मत करना। समझने में ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही होगी तो चैप्टर को अच्छी तरह से बार बार देखो कि किस तरह से हम कैरी लेते हैं। एंड जितने भी क्वेश्चंस दी हुई है, मैंने यहाँ पे आपको फोर क्वेश्चन लिया है, फोर क्वेश्चन और दिया हुआ है, तो वो फोर क्वेश्चन को आप खुद से सॉल्व करोगे तो बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा आपके लिए, क्योंकि आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। तो सॉल्व करना बिल्कुल भी मत भूलना, क्योंकि ये क्या है, आपका होमवर्क है और इसे सॉल्व करो एंड कमेंट ज़रूर से करो कि आपको समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। आगे आपको कौन से चैप्टर पे लेक्चर चाहिए वो भी ज़रूर से कमेंट करना। और अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, सब्सक्राइब करना एंड अपने सारे फ्रेंड से शेयर भी ज़रूर करना। तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।